खतरनाक चक्रवाती तूफान रेमल पश्चिम बंगाल से आगे निकल चुका है। ये तूफान छब्बीस मई की रात साढ़े आठ बजे पश्चिम बंगाल के कैनिंग और बांग्लादेश के मोंगला में एक सौ पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आया था। लैंडफॉल चार घंटे तक चला। इस दौरान तूफान ने बहुत तबाही मचाई। पश्चिम बंगाल के कई जिलों में इसका भारी असर देखने को मिला। भारी बारिश की वजह से हजारों पेड़ गिर गए, कच्चे मकानों को नुकसान पहुंचा। पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में उनतीस हजार घरों को नुकसान हुआ है। बंगाल में छह और बांग्लादेश में दस लोगों की मौत हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक गंभीर चक्रवाती तूफान रेमल सोमवार सुबह कमजोर होकर एक चक्रवाती तूफान में बदल गया। अब ये नॉर्थ ईस्ट की ओर पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है, यानी बंगाल से लगे त्रिपुरा, असम, मेघालय, सिक्किम में इसका असर रहेगा। तूफान की वजह से पश्चिम बंगाल के अलावा उड़ीसा, झारखंड और बिहार के कुछ इलाकों में अट्ठाईस मई को बारिश की संभावना जताई गई है। अब इस तूफान का असर बिहार में भी देखने को मिल रहा है। सोमवार को बिहार के कई जिलों में मध्यम से हल्की स्तर की बारिश हुई। इस दौरान तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली। उत्तर बिहार, कोसी, सीमांचल और पूर्वी बिहार के ज्यादातर शहरों में बादल छाए रहे, जबकि पटना समेत अधिकतर शहरों के अधिकतम तापमान में गिरावट आई। रेमल के कारण पटना समेत इकतीस शहरों के अधिकतम तापमान में गिरावट देखी गई। वहीं चार शहरों के तापमान में वृद्धि हुई। प्रदेश का सबसे गर्म जिला तिरालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस के साथ बक्सर रहा। वहीं गोपालगंज इकतालीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस के साथ हीट वेव की चपेट में रहा। रेमल तूफान की वजह से रेलवे ने कई ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया। चक्रवाती तूफान रेमल ने बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल में भारी तबाही मचाई है। दोनों देशों में इसके कारण हुए हादसों में सोलह लोगों की मौत हो गई। रेमल की वजह से बिहार आने जाने वाली कई ट्रेनें तो रद्द हुई ही हैं, कई फ्लाइट्स को भी रद्द कर दिया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छब्बीस मई को चक्रवाती तूफान रेमल से निपटने को लेकर समीक्षा के लिए बैठक की अध्यक्षता की थी। पीएम मोदी ने गृह मंत्रालय से स्थिति की निगरानी करने, चक्रवात के आने के बाद समीक्षा करने और सेवाओं की बहाली के लिए आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए कहा था। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक के दौरान उनके प्रधान सचिव, कैबिनेट सचिव, गृह सचिव, एन डी आर एफ के महानिदेशक, भारत मौसम विज्ञान विभाग के महानिदेशक और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधक प्राधिकरण के सदस्य सचिव भी मौजूद थे। इस चक्रवाती तूफान के कारण बिहार के उत्तरी भाग में बारिश होने की संभावना है। इससे अधिकतम तापमान में गिरावट आएगी, साथ ही गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी।
बिहार के पूर्वोत्तर इलाके से शुरू होकर अगले पाँच छह दिनों तक लगभग पूरे बिहार के मौसम पर असर रहेगा। इस दौरान कई जिलों में हल्की से मध्यम और कहीं-कहीं अधिक बारिश हो सकती है। चक्रवाती तूफान के कारण एक सौ तीस से एक सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने और ज्यादातर इलाकों में बादल छाए रहने की आशंका बनी हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तरी बिहार में तेज आंधी के साथ बारिश तो दक्षिणी बिहार में बादल छाए रहने और कुछ जगहों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। बिहार के सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, खगड़िया, मुंगेर, भागलपुर, बांका और जमुई में अधिकतर स्थानों पर अट्ठाईस मई को बारिश हो सकती है। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।